Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का जो टॉपिक है वो इस बात पर है कि अगर thirrd party आप और आपके partner का Amna samana हो जाए तो हालात क्या होंगे। तो टॉपिक आपकी समझ में आ गया होगा, बहुत ही बढ़िया टॉपिक है। आज हम इससे देखेंगे कि आपकी फीलिंग्स क्या है, आपके दिल में क्या चलेगा उस thirrd party के लिए, वो thirrd party क्या चाहती है आपको देखकर, और आपके partner के लिए आप दोनों क्या चाहते हैं, thirrd party और आप, है ना, आप और उस समय आपके partner की फीलिंग्स क्या होगी, ये चीजें हम देखने की कोशिश करेंगे। तो टॉपिक बहुत इंटरेस्टेड है डियर, बने रहिए वीडियो में। हम देखेंगे कि अगर आप तीनों का Amna samana होता है तो हालात क्या होंगे। thirrd party आप और आपके partner का अगर Amna samana होता है तो हालात क्या होंगे। ठीक है डियर, तो ये मैं पहला कार्ड निकाल रही हूँ आपके लिए। ठीक है, उसके बाद में देखते हैं thirrd party के लिए, ये आपके partner के लिए। ओके डियर, चलिए ये आपके लिए, रिपीट, thirrd party के लिए, आपके partner के लिए। प्लीज यूनिवर्स बताएं। आप thirrd party partner, आप thirrd party partner, क्या होगा जब आप और thirrd party और आपके partner आमने सामने आएँगे तो क्या होगा। हमारा टॉपिक यही है कि क्या होगा जब आप आमने सामने आएँगे। चलिए देखते हैं। यहाँ पर आपके कार्ड निकले हैं डियर। ओके, ये आपके कार्ड्स हैं, एक तरफ कर लेते हैं डियर। ये आपके कार्ड्स हैं, ये है thirrd party के कार्ड्स। ओके, उन्हें हम देख लेंगे। ये आपके partner के कार्ड्स हैं कि उनकी हालत क्या होगी जब आप लोग का Amna samana होगा तो उनकी हालत क्या होने वाली है। आपको टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। ये है आपके partner के, तो हम आपके partner को बाद में देखेंगे, thirrd party को भी बाद में देखेंगे। पहले आपके कार्ड्स हैं, मैं एक एक करके सारे कार्ड्स खोलूँगी। ओ माय गॉड, बॉटम की एनर्जी बता रही है कि अगर आप तीनों का Amna samana एक साथ होता है तो आपकी और आपके partner की और third party की सिचुएशन इस तरह की रहने वाली है, कुछ ऐसी कि आप ना चैन से रह पाएँगे, ना सो पाएँगे, ना आप कुछ भुला पाएँगे। बस आप दिल में ही रख रख के सोचेंगे कि हालात क्या हो गए हैं। ये चीज क्लियर दिख रही है डियर यहाँ पर। और यहाँ पर है फोर ऑफ सोर्ड्स, मतलब इतना दर्द, इतनी तकलीफ आप लोगों को होने वाली है, आपको भी, third party को भी और आपके partner को भी। ये बॉटम की एनर्जी निकली है, ठीक है, इसलिए मैं तीनों के लिए बोलूंगी। और आखिरकार आप तीनों ही एक जजमेंट मांगेंगे, ठीक है। यहाँ पर यही चीज दिख रही है कि एक तीनों ही लोग दो राहे पर आके खड़े होने वाले हैं। इन आपकी सिचुएशन जो है इसी तरह की दिखने वाली है डियर। मैं ये चारों बॉटम की एनर्जीज को लेना चाहूंगी। ओके डियर, मैंने बॉटम की एनर्जीज को सामने रख दिया है ताकि हमें पता चले कि बॉटम में कितना दर्द है। ये है आपके कार्ड, ठीक है। आपके कार्ड्स क्या बता रहे हैं, अगर आपका third party के साथ में Amna samana होता है तो आपका क्या एक्शन रहेगा, आपके हालात क्या होंगे, आप किस तरह से वहां पर अपना क्या होगा आपका हालात, ठीक है। तो डियर यहाँ पर तो जो कार्ड्स निकले हैं आपको दिख रहे होंगे। चलिए मैं सेट कर देती हूँ ताकि आपको कार्ड्स पूरे क्लियर तरीके से दिखें डियर। ओके, ठीक है, कार्ड्स आपको दिख रहे होंगे। एक लास्ट कार्ड जो है यहाँ पर रख देते हैं, तो आप देख लीजिए ये दो कार्ड और हैं, ठीक है। अब देखते हैं third party के कार्ड के third party के कार्ड क्या निकले हैं डियर। क्वीन ऑफ वॉन्ड की एनर्जी में आएगी। Okay, oh my god, three of wands and three of, uh, two of wands, chariot. Okay, ये है। हम आपके partner की एनर्जीज को बाद में देखेंगे कि उन पर क्या असर पड़ेगा, उनका क्या हाल होने वाला है। तो डियर बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाला है यहाँ पर। सबसे पहले तो आप, आपका रिएक्शन यहाँ पर क्या होने वाला है डियर। आपके अगर third party के साथ में आप अपने partner को किसी third party के साथ में देख लेते हैं डियर, third party यहाँ पर मैं फैमिली को नहीं बोलूंगी, ठीक है। तो ये पहले ही समझ लीजिए, फैमिली को मैं मना करूंगी क्योंकि फैमिली के लिए बहुत कम बातें निकलेंगी। ज्यादातर जो निकलेगा वो एक्स गर्लफ्रेंड इसके ही लिए निकलेगा। जो भी कोई third party जिनसे मैरिड है या अनमैरिड है, जिनके साथ में अटैच हो गया है आपका partner या शादी कर लिया है, उनके लिए ही ये रीडिंग आएगा, ठीक है।
तो यहाँ पर क्लियर तरीके से दिख रहा है, आप इतने ज़्यादा अगर third party को आप देख लेते हैं अपने partner के साथ में तो डियर आप का जो आपा है, आपका जो सहन करने की क्षमता है, मतलब आप पूरी तरह से नेगेटिव हो जाएँगे। अगर आपने अपने partner को third party के साथ में देखा अचानक से, तो आपके अंदर एक नेगेटिविटी आ जाएगी, इस तरह की नेगेटिविटी कि आप पूरी तरह से बहुत गुस्से में, बहुत डेविल वाली एनर्जी में आने वाले हैं। उसको देख के आपका गुस्सा जो है दुगना होने वाला है। आपके मन में बहुत सारे नेगेटिव थॉट्स आएँगे कि आप क्या नहीं कर सकते, उस third party का आप बिगाड़ लें, कुछ कर लें, उसको हार्म पहुंचा दें, कुछ ना कुछ नुकसान पहुंचा दें। इस तरह का यहाँ पर दिख रहा है कि डेविल की एनर्जीज में आप आ सकते हैं, या फिर आप बहुत ज़्यादा अगर third party के साथ में आप उनको देखते हैं तो डियर यहाँ पर ऐसा लग रहा है किसी एडिक्शन का सहारा लेकर आप उनको भुलाने की कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। बात की एनर्जीज मुझे यहाँ पर फील हो रही है कि जब आप third party के साथ में अपने partner को देखेंगे या देखेंगी तो आप अपने जो फीलिंग्स है, आप अपने दर्द को छुपाने के लिए किसी अल्कोहलिक चीज़ों का सहारा ले सकते हैं, किसी नशा का सहारा ले सकते हैं और अपने जज्बातों को दबाया जा सकता है। बहुत परेशान हो जाएँगे आप, बेचैन हो जाएँगे उनको देखने के बाद में। आपकी फीलिंग्स ऐसी रहने वाली है कि ये रिश्ता जो मैं आज भी सजा के रखी थी, आज भी मैं इस रिश्ते के लिए नई उम्मीद लगा के बैठी थी कि ये रिश्ता खत्म नहीं हुआ है, फिर से एक नई शुरुआत होगी, तो आपको ये रियलाइज होगा कि रिश्ता तो जो है खत्म हो गया है पूरी तरह से। कहीं ना कहीं इस इंसान ने इस third party के साथ जाकर मेरे रिश्ते का पूरी तरह से खात्मा कर दिया है। आपके, आपको पास्ट की बातें याद आएगी, आपको ऐसा लगेगा कि ये इंसान जो है आपको कितना प्यार करता था, कितना love करता था और इसने आपके साथ में चीटिंग किया, इसने आपको धोखा देने की कोशिश करी, मतलब आपसे ये जीने मरने के वादे तक करते थे। डियर जब आप इनको देखेंगे ना third party के साथ में तो आपको एकदम से शौक लगेगा और आप ये सोचेंगे कि यार ये इंसान तो मुझसे जीने मरने के वादे करता था और ये किसी और के साथ में घूम रहा है या ये किसी और के साथ में अटैच है। अगर आपको नहीं पता है third party के बारे में और पता भी है तो भी आप सोचेंगे कि इसने मेरे साथ में चीट किया, मुझे धोखा दिया, मेरे प्यार को जितनी केयर मैंने इसकी की है, मैंने एक समझदार इंसान बन के हमेशा इसके कंधे से कंधा मिलाकर इसका सपोर्ट करा, हमेशा इसको एक देखभाल करी, एक तरह से आपने उसकी बहुत केयर करी है किसी समय पर, और इस इंसान ने आपके साथ में चीट किया, तो वो चीज़ आप बहुत सोचने वाले हैं, बहुत ज़्यादा, और अकेले में रहकर आप ये सारी चीज़ों को रियलाइज़ करने की कोशिश करेंगे डियर। आपका हाल इतना बुरा मुझे दिख रहा है कि आप बिल्कुल अकेला फील करने वाले हैं, आप उस दर्द से, उस तकलीफ से गुजरने वाले हैं। हो सकता है कि आपको वो सारी चीज़ें याद आएगी, फाइनेंस से जुड़ी हुई कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद आएगी कि इस पार्टनर ने आपको इसीलिए आपसे वो सारी चीज़ें छीन ली थी, इसीलिए आपसे वो पावर छीन लिया था। क्यों? क्योंकि इनकी ज़िंदगी में ये सिचुएशन थी, है ना, ये thirrd party थी, तो इसलिए इस पार्टनर ने आपका दिल तोड़ा, आपको अकेला छोड़कर, आपको धोखा देकर, आपको एक डेथ वाली स्थिति में ला कर ये पर्सन जो है छोड़कर चले गए। डियर, आपके साथ में इस पर्सन ने बहुत नेगेटिव किया था, बहुत ज़्यादा नेगेटिव, तो ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा रियलाइज़ होने वाली है। और आपका ऐसा मुझे दिख रहा है, आपका गुस्सा जो है ना, ऐसा मन करेगा आपका कि इस thirrd party को मैं क्या ना कर दूं। आपका बस नहीं चलने वाला कि आप ये सोचेंगे कि मैं इसका क्या ना करूं, कैसे क्या करूं कि इसको नुकसान पहुंचाऊं या इससे मैं लड़ाई कर लूं, फाइट कर लूं, इस तरह का दिख रहा है। मतलब आपका मन करेगा कि आप इसको दर्द दें, किसी तरह का दर्द, जो दर्द, जो तकलीफ इसने आपको देखी गई है ना, तो आपकी इच्छा उसी समय होएगी कि मैं भी वो दर्द, वो भी तकलीफ इसको दूं, इसका भी मान सम्मान छीन लूं, इसको भी दस लोगों के सामने बेकार कर दूं, या कुछ ऐसा करूं कि जो इसके लिए दिल दुखा दे, या appke partner को उनके सामने कुछ अपशब्द कहूं। तो इस तरह का कुछ यहाँ पर दिख रहा है डियर। आप बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे अपने गुस्से को। आप यानी चाहते तो बहुत कुछ हैं डियर, चाहते, क्योंकि देखिए बॉटम की एनर्जी बता रही है कि आप चाहते हैं कि आप उसको उस दोराहे पर लाएं, आप चाहते हैं कि आप उसके साथ में वो सारी चीज़ें करें, उसको भी उसी दर्द में, उसी पेनफुल सिचुएशन में करें, और आप बस यही चाहते हैं कि मेरे साथ में न्याय हो सके। आप उस समय न्याय की उम्मीद से appke partner के सामने खड़े हो सकते हैं कि क्यों मेरे साथ में इस तरह का गलत व्यवहार किया, क्यों मेरी लाइफ को इस तरह से बर्बाद किया। अगर तुम्हें ये सब करना ही था या तुम्हें मुझे चीट करना था या धोखा देना था तो तुम मुझे बता देते, तुमने मुझे एक दोराहे पर लाके खड़ा कर दिया, ना मुझे डिवोर्स दिया, ना मुझे जीने के लायक छोड़ा, ना मेरी लाइफ में हैप्पीनेस रहने दी, मुझे किसी काबिल नहीं छोड़ा, एक कमिटमेंट तक नहीं कभी प्यार से दिया, मतलब मेरी जिंदगी को खराब किया है तुमने हमेशा, मेरी पूरी लाइफ तुम्हारे कारण बर्बाद हुई है। तो आप उनसे सवाल कर सकते हैं, आप उनसे जवाब कर सकते हैं। बस आपका रो रो के बुरा हाल होने वाला है ये सिचुएशन देखने के बाद में। appke partner जब उनके साथ में जा रहे होंगे या वो आपके साथ में होंगे, appke partner डियर किसी के भी साथ में हो सकते हैं। देखिए thirrd party के हकीकत जो है आपके सामने आ सकती है, आपकी हकीकत third party के सामने आ सकती है अगर आपके partner ने छुपा के रखा है, ठीक है। तो सिचुएशन कुछ भी हो सकती है। फिलहाल तो यही बात हो रही है कि third party के साथ में अगर आपका partner दिखता है, कभी हो सकता है कि आपके साथ में वो दिख जाता है, रहता उनके साथ में हो, तो हालात क्या होंगे, हम इस तरह की बातों पर बात कर रहे हैं, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा। कंट्रोल कर करके आप अपना सर दर्द बढ़ाने वाले हैं, इतना कंट्रोल, क्योंकि देखिए ना, जब वो इंसान, जब हमेशा आप पीछे से ये सोचते थे कि वो मेरे सामने आ जाए ना third party जिसने मेरे प्यार को छीना है, जिसने मेरे love को छीना है, तो मैं उसका ऐसा हाल करूँगी, वैसा हाल करूँगी। पर डियर जब वो सामने आई ना, तो डियर आपने एक सभ्यता दिखाई, आपने अपने अंदर के इंसान को बोला। हालाँकि आपके जज्बात जाग रहे थे, डेविल वाले जज्बात जो थे ना आपके अंदर, वो जाग रहे थे किसी तरह से, पर डियर आपने उसका सहारा, डेविल वाली एनर्जी का सहारा कहाँ ले लिया, गलत चीज़ों में ले लिया, अपने आप को किसी एडिक्शन में लगा लिया, या फिर आपने घर जाके इतना ज़्यादा रोए हैं, इतना ज़्यादा कि आप बहुत दर्द से गुजरे हैं, बहुत ज़्यादा डियर यहाँ पर लग रहा है रोते रोते आपने रातों को बिता दिया, अकेले बैठे रहे, बहुत सोचते रहे। third party से मिलने के बाद आप बहुत सोचते रहे, बहुत दर्द में दिख रहे हैं डियर, पर आपने बहुत कंट्रोल करा, ठीक है। ये चीज़ क्लियर दिख रही है कि आपने अपने जज्बातों को कंट्रोल करा। आपका दिल जो था ना, एक पल को रो दिया था अपने partner को देख के। कहते हैं ना कि किसी इंसान को देखकर एक पल में रोना आ जाता है, क्यों? क्योंकि आप उनसे इतना ट्रू love करते थे, आप उनके साथ में बहुत अटैच थे डियर। मुझे रोना आ रहा है इस बात पर कि आप उनके साथ में इतना अटैच थे, पर यहाँ पर यहाँ पर क्या दिख रहा है आप देखिए कि यहाँ पर दिख रहा है क्लियर तरीके से कि ये इंसान आपके बिना नहीं रह सकता था, आप इनके बिना नहीं, पर हालात ऐसे हो गए कि इंसान ने झूठ बोलकर, चीट कर कर आपको डियर क्लियर तरीके से आपको डेविल वाली एनर्जी में छोड़कर, नेगेटिविटी में छोड़कर ये partner इस third party के पास चले गए। इसकी कभी आपने उम्मीद नहीं करी थी। आपने अपने partner की तरफ भरी हुई आँखों से देखा उसकी तरफ कि ये क्या कर दिया, बोला कुछ भी नहीं आपने उसे, पर आपने एक तरह से दिल से कोई आह निकलती है ना और पूछती है कि ये क्या कर दिया तुमने मेरे साथ में। आप उनसे बोल नहीं सकते, हो सकता है आपका डिवोर्स हो गया हो क्योंकि जजमेंट का कार्ड निकला है, हो सकता है कोई कोर्ट केस चल रहा हो आपका या इनका, या third party को लेकर कोई मामला चल रहा हो डियर। तो यहाँ पर हालात तो पूरी तरह से बिगड़ चुके हैं, पर डियर जब आपने अपने partner को देखा third party के साथ में, तो आप उनकी आँखों में इस तरह से देखते रह गए, नमी थी आपकी आँखों में, एक बहुत सारे सवाल थे, बहुत सारे जवाब थे कि मुझ में ऐसी क्या कमी थी, मुझमें ऐसी क्या प्रॉब्लम थी जो तुम्हें मैं इतनी बुरी लगी, क्या मुझमें कोई कमी थी, आपको कभी ऐसा लगा? तो वो चीज़ आप उनसे आँखों के इशारों से पूछ रहे हैं, दिल के जज्बातों से पूछने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए आपके अंदर तो इतनी क्वालिटीज़ थी, आप एक क्वीन ऑफ पेंटिकल्स थे, आपके पास में सब कुछ था, सारी खुशियाँ से लेके सब कुछ आपके पास में, एक कहा जाए तो एक रानी थे आप, मगर इस इंसान को आप में कमियाँ नजर आई। जबकि आप देखिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स, आपके पास में ये सब कुछ था, पर इस इंसान को क्या न, जाने कि thirrd party में क्या नजर आया, क्या समझ में आया कि ये इंसान आपको अकेला छोड़कर इस thirrd party के पास चला गया और आपको इस सिचुएशन में छोड़ दिया। क्या सोचा था इस इंसान ने, पता नहीं इसकी सोच कहाँ अटक गई थी। वही चीज़ आप इनको निगाहों के द्वारा पूछ रहे थे, एक नज़रों से नज़रें मिलाकर आप इनको कठेरे में खड़ा करे हुए थे और वहां पर इनसे सवाल कर रहे थे कि क्यों मुझे इस दर्द में डाला, क्यों मेरे साथ में इस दर्द भरी सिचुएशन को बनाया तुमने, क्या तुम्हें मुझसे कभी प्यार नहीं था, क्या तुमने मुझसे कभी प्यार नहीं किया था जो तुमने मुझे इस मुकाम पर लाकर खड़ा कर दिया। आज मैं इस नेगेटिविटी में घिरी हुई हूँ कि मैं अपने दर्द को भुला नहीं सकती या भुला नहीं सकता। मैं तुम्हें भुलाने के लिए किसी एडिक्शन का सहारा ले रहा हूँ, मैं तुम्हें भुलाने के लिए हर पल रोता हूँ, ठीक है, मैं भूल नहीं पाता हूँ तुम्हें, मैं आज भी तुम्हें उतना ही प्यार करता हूँ, आज भी मैं तुम्हें उतना ही याद करता हूँ, मेरी यादें जो है ना उतनी ही है। आपने उससे दिल से दिल कनेक्ट करते हुए, उसकी तरफ देखते हुए, आंखों में आंखें डालते हुए इतने सारे सवाल जवाब उससे कर डाले, लेकिन डियर आपकी हिम्मत नहीं हुई कि उस इंसान से पूछें। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हो सकता है कि आपके पास में वो पावर नहीं थी, वो रिश्ता काफ़ी टाइम पहले ही आपके partner जो है ख़त्म कर चुके हैं कुछ लोगों के लिए, और कुछ लोगों के जो partner है डियर जिन्होंने ख़त्म नहीं किया है वो उनके साथ में अभी जा रहे थे, तो आपने उन्हें देख लिया, तो आपने बस उस बारे में इनसे सिर्फ निगाहों से देखा, आंख ऐसी गुस्सा करके देखा, आपको गुस्सा भी बहुत आ रहा था, पर डियर आपने कंट्रोल करा, घर आएंगे तब देखेंगे, जब ये partner आपसे मिलेगा तब आप बात करेंगे कि ये थी कौन या था कौन जिसके साथ में आप जा रही थी। आपने ये सोचा सभ्यता के साथ कि सड़क पे तमाशा करना बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होती है। हो सकता है आप कहीं मॉल में गए हों या फिर कोई होटल में गए हों, उसी के साइड में इन्होंने कोई कमरा बुक करा हो या फिर कोई ऐसी जगह इन्होंने बुक करी थी जो आपको देख के शौक लगा हो कि यार इस जगह पर अगर ये ऑफिशियल तौर पर आया था, इस मेरा partner जो है ऑफिशियल तौर पे आया था, तो वो कमरे में कर क्या रहा था किसी लड़की के साथ में, या मेरा मेरी जो partner है वो किसी ऑफिशियल तौर पर आई थी तो वो अपने बॉस के साथ में कर क्या रही है अकेले कमरे में। तो ये एक थोड़ी सी ओवर थिंकिंग आपके मन में आ सकती है। आप उस बात को क्लियर करने के लिए घर का सहारा लेंगे। आप तमाशा करना नहीं चाहते थे सड़क पर, आप नहीं चाहते थे कि वहां पर दुनिया या समाज या इनकी रेपुटेशन पर कोई फर्क पड़े। तो डियर यहाँ पर आपने अपनी बुद्धि का बहुत उपयोग किया है, आपने कंट्रोल करते हुए यहाँ पर सारे हालात को रोक लिया है। डियर कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि देखते ही आप thirrd party को आप मेरे व्यूअर्स thirrd party को मारने का मन करेगा, आपका मन करेगा कि आप उसके ऊपर हाथ छोड़ दें या फिर उस third party पे, और मुझे कुछ लोगों के लिए लग भी रहा है कि आप उनको फाइट भी कर देंगे, आप उनको धक्का भी दे देंगे, आप अपने partner से अलग भी कर देंगे कि हो कौन तुम इनकी, हो कौन, मेरा है ये partner या मैं इनकी हूँ, इस तरह की एनर्जी दिख रही है डियर। लेकिन आप में से काफ़ी लोग जजमेंट की उम्मीद कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों के लिए मुझे बॉटम की एनर्जीज जो निकली है वो यही दिख रही है कि एक दो राह से निकलना चाहेंगे अब आप और एक स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेना चाहते हैं। आपके partner ने जो आपके साथ में किया है, जो फोर ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जी में लाके छोड़ा है, नाइन ऑफ सोर्ड्स वाली आपके रातों की नींद उड़ाई है, आप चाहेंगे कि ये सारी सिचुएशन जो है डियर वो क्लियर तरीके से सही हो जाए। ये थी आपकी रीडिंग डियर। तो कार्ड्स को हटा दिया जाता है। अब देखते हैं thirrd party के बारे में। thirrd party के कार्ड निकालने से पहले आपके partner के कार्ड ओपन कर लिए जाते हैं। देखते हैं कि आपके partner का क्या हाल होने वाला है। बहुत इंटरेस्टेड हो गई है डियर रीडिंग और काफी अच्छा टॉपिक मिला था। ओके, ओ my God, आपके partner की तो वाट लगने वाली है। ओके, आपके partner की तो वाट लगने वाली है, इनके तो होश उड़ने वाले हैं। क्यों? क्योंकि आप और thirrd party मिलकर इनको अच्छे से बैंड बजाने वाले हो। ओके, कार्ड्स बता रहे हैं, इनके कार्ड्स देखिए आप लोगों के, आपके कार्ड तो बहुत सभ्य थे, आपके कार्ड बहुत अच्छे आए थे, आपके कार्ड में सिर्फ एक डेविल ही था जो बस आपके गुस्से को, और हो सकता है गुस्सा भी ना बोले तो एक एडिक्शन में आप पड़ गए डियर। यहाँ जो मेरे मेल देख रहे हैं उनको मैं यही कहूँगी कि आपने इस फीमेल के लिए बहुत कुछ किया था, लेकिन जब आपने इनको किसी और के साथ देखा ना तो आपके पैरों तले ज़मीन चली गई, आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, एक आंख भी आपके ऐसा नहीं हुआ, आपके आंखों से आंसू जो कहते हैं ना, ना आते हुए भी आंख से बिना बात के आंसू टपक गए थे डियर। वो चीज़ यहाँ पर क्लियर दिख रही है। बात करी जाए thirrd party की, तो thirrd party के लिए क्या निकला है आप देखिए, मैं क्लियर काट कर देती हूँ ताकि हम लोग देख पाए कि thirrd party की सिचुएशन क्या हुई थी। ओके डियर, यहाँ पर दिख रहा है कि ये thirrd party को जब आपके thirrd party जब आपको देखेगी आपके partner के साथ में तो उसके हालात क्या होंगे, यही टॉपिक है। तो डियर यहाँ पर दिख रहा है कि thirrd party जब आपके partner को, आपके partner को आ, आपके नहीं, thirrd party अब उनके आपके ही partner है, लेकिन अभी फिलहाल वो उनके partner है, तो वो जब आपके साथ देखेगी ना तो डियर उसको इतना ज्यादा कि शौक लगेगा कि यार ये बंदी है कौन या ये बंदा है कौन जिसके साथ में मेरा partner अटैच है। क्योंकि यहाँ पर thirrd party को ये नहीं पता कि आप उनकी लाइफ में हैं, क्योंकि आपके partner ने यहाँ पर राज रखा है। देखिए आपके partner यहाँ पर चीट कर रहे थे, ठीक है, धोखा दे रहे थे thirrd party को, और आपको तो धोखा दे ही दिया है, तो thirrd party को भी धोखा दे रहे थे ये partner. thirrd party को नहीं पता था यहाँ कि आपके साथ में ये partner मैरिज है या इनकी मैरिज हो चुकी है या इनकी लाइफ में कोई और है।
तो यहाँ पर ये चीज thirrd party को नहीं पता। तब thirrd party बिल्कुल शॉक रह गई, ये सोचने लगी कि अरे इनकी लाइफ में तो बहुत सारे ऑप्शन, क्योंकि thirrd party को तो रियल थी पर वो बोल नहीं सकती, वो रंगे आपके partner को पकड़ चाहती थी, वो पर वॉच हुई थी और वो देखना चाहती थी कि partner के कहाँ कहाँ क्या क्या चीजें हैं, लेकिन thirrd party चुप रहेगी क्योंकि thirrd party को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि thirrd party को क्या चाहिए, thirrd party को पूरी फाइनेंशियल वाली स्टेज दिख रही है, उसको चाहिए फाइनेंस, उसको चाहिए फाइनेंस, आपके partner से सिर्फ फाइनेंस चाहिए। तो ये thirrd party जो है ना आपको देख लेगी ना आपके partner के साथ में तो थोड़ा सा नाराज तो होएगी, अपनी आँखों पे पट्टी बाँध लेगी। देखिए आप, मैं गलत बोल रही हूँ तो आप बताइए, वो thirrd party अपने आप को बंधा हुआ फील करेगी, सोचेगी कि यार इस partner ने तो मुझे कहीं ना कहीं चीट किया है, मुझे धोखा दिया है, या मेरे अरमानों के साथ खेलने की कोशिश करी है आपके partner के बारे में ये सोचेगी, पर डियर फिर भी देखते हुए अनदेखा करने की कोशिश करेगी ताकि ऐसा लगे कि ये जानती ही नहीं है कि आपको इसने देख लिया है आपके partner के साथ में, ठीक है। ये thirrd party इस तरह का शो करेगी डियर, लेकिन ये thirrd party जब देख लेगी तो ये समझ लीजिए कि ये बहुत फास्ट एक्शन लेगी। इस तरह का फास्ट एक्शन कि हो सकता है कि ये कुछ ना कुछ ऐसी अपनी पावर क्वीन ऑफ वॉन्ड है तो अपना जो इनका जो रूप है ना वो चाहेंगी, और बॉटम की एनर्जी सबके लिए सेम आई थी। तो मैं बता दूँ कि thirrd party ये चाहेगी कि अब ये partner को एक ऐसे दोराहे पर लाके खड़ा कर दे, ऐसे रास्ते पे लाके खड़ा कर दे कि आपका जो partner है वो इंतजार करता रहे कि उसकी लाइफ में खुशियाँ आए। ये पैसे से उनको प्रॉब्लम क्रिएट करने का सोचेगी, ये चाहेगी कि पैसा मांगे आपके partner को, या फिर ये पैसे से ब्लैकमेल करने का सोच सकती है कि तुमने मेरे साथ खिलवाड़ किया है, तुमने मुझे धोखा दिया है, तुमने मुझे चीट किया है, तुमने जो मुझ मेरे साथ में किया है उसके लिए मैं तुम पर केस कर सकती हूँ, या फिर मैं तुम्हें कठेरे में खड़ा कर सकती हूँ कि तुमने मुझे चीट किया है। उससे आपके partner जो है थोड़ा सा सैड हो सकते हैं, फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में आ सकते हैं। डियर तकलीफ तो thirrd party को भी हुए हैं, क्यों? क्योंकि आपके partner ने उनको भी चीट किया है, उनको भी धोखा दिया है, उनकी लाइफ में भी टावर लेके आए हैं। तो यहाँ पर thirrd party थोड़ी सी निराश होती दिख रही है, थोड़ा सा दर्द हो रहा है, पर डियर ये इतनी आसानी से नहीं छोड़ेगी, ये इंतजार कर रही है और आपके partner को बिल्कुल सजा देने को बिल्कुल तैयार है। ये स्ट्रगल के लिए बिल्कुल रेडी नहीं होने वाली है, आपके partner को इस तरह बाँध के पटक देगी, लेकिन ये बिल्कुल भी अपनी लाइफ से समझौता नहीं करना चाहती है। thirrd party स्ट्रगल करने को बिल्कुल भी तैयार नहीं होने वाली है। हालाँकि इनके लाइफ में स्ट्रगल आ सकता है, पर डियर यहाँ पर क्लियर दिख रहा है कि ये thirrd party जो है ना बिल्कुल भी नहीं मानने वाली है आपके partner और आपके आगे हार। ये आपके partner को कोर्ट केस तक ले जाएगी, ये आपके partner के लाइफ में स्ट्रगल वाली स्थिति ला देगी, ऐसी स्थिति जहाँ पर आपका partner जो है इस thirrd party के नाम से कांपने लगेगा। डियर यहाँ पर बॉटम की एनर्जी तीनों के लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बेकार आई है, बहुत ही आ, क्या बोलना चाहिए। उसके बाद में भी यहाँ पर देखिए आप एनर्जीज देखिए, बॉटम की एनर्जीज को देखिए, मैं बताऊं आपको कि ये है बॉटम की एनर्जी और यहाँ पर है हाई प्रीस्टेस, ठीक है। तो ये चीज देखिए आप क्या है बॉटम की एनर्जी, जजमेंट। तीनों लोग जजमेंट की उम्मीद कर रहे हैं, तीनों लोग यही चाहते हैं कि ये जो दोराहा चल रहा है इसमें डिसीजन हो। तो यहाँ पर ये third party तो भैया पूरा जोर लगाएगी आपके partner को कठेरे तक ले जाने के लिए और ये हर मुमकिन कोशिश करेगी डियर। पर अगर आपके partner प्यार से मान गए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं माने तो ये छुपते छुपाते आपके partner को कोर्ट केस तक पहुंचा देगी, जिससे आपका partner जो है डियर इस स्थिति में आ जाएगा। क्योंकि third party आपके साथ में देखकर जिस तरह से वो अपनी फीलिंग्स को दबाने की कोशिश कर रही थी, जो उसके दिल में जो ज्वेलसी हो रही थी, जो जलन हो रही थी ना, जो आग उसको लगी हुई थी ना, वो इस तरह से बुझाने की कोशिश कर रही थी। क्योंकि आपने देखा था वॉन्ड की एनर्जी है, पूरी तरह से फायर एनर्जी, उसके दिल में एक तरह से आग लगी हुई थी, ऐसी आग जिसको वो बुझा नहीं पा रही थी। उसका बस चले ना तो वो पता नहीं आपका क्या करती या आपके partner का क्या करती, इस तरह का वो बहुत ज़्यादा सोच रही थी। पर डियर यहाँ पर हालात यही दिख रहे हैं कि ये third party बिल्कुल भी नहीं बख्शने वाली आपके partner और आपको, ठीक है। अब भाई आपकी गलती तो नहीं है, लेकिन ये third party को ऐसा लग रहा है कि किसी भी तरह से इनको आपकी तरफ से खींच के लाना है। हर एक मुमकिन कोशिश करेगी, क्वीन ऑफ वॉन्ड की एनर्जी में आएगी, इंतजार जो है बस इंतजार करेगी इनकी लाइफ को बर्बाद करने का, बहुत फास्ट एक्शन लेने के बारे में भी सोचेगी डियर। और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये third party किसी ऐसी चीज का सहारा ले सकती है जिससे आपके partner जो है डियर परेशान हो सकते हैं। किसी पावर का, किसी बहुत बड़ी छुप के कोई काम किया जाता है ना, उस चीज का सहारा लेकर ये third party आपके partner को हर्ट करने वाली है डियर। अब बात आती है आपके partner का क्या हाल होगा जब वो आपको और third party को एक साथ फेस करेंगे। तो डियर सबसे पहले तो इस partner ने आपको भी चीट किया, third party को भी चीट किया, ठीक है। ये बात किसी किसी के लिए हो सकती है कि third party जो है उसे पता नहीं है कि आप इनकी लाइफ में हैं और आपको पता नहीं है कि third party इनके लाइफ में। अचानक से आप देखते हैं, शौक रह जाते हैं, आपके दिल को ठेस पहुंचती है, तकलीफ मिलती है, ये आपके partner ने किया है। लेकिन आप दोनों ही अब क्या कर रहे हैं, इस आपके partner को तकलीफ देने वाले हैं, आपके partner को सबक सिखाने की सोच रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि इस इंसान ने जो मेरे साथ में किया है उसके लिए मुझे जजमेंट चाहिए ही चाहिए। आप चाह रहे हैं कि ये इंसान भी अपनी लाइफ में स्ट्रगल से गुजरे, लड़ाई झगड़े हो इसके भी लाइफ में, इसकी भी लाइफ का बैलेंस जो है वो कहीं ना कहीं खराब हो।
तो यहाँ पर ये हालात होने वाले हैं कि आपके partner जो हैं आपको बैलेंस करे कि third party को बैलेंस करे। डियर, इन्होंने हालात तो खुद खराब कर दिए। देखिए, अगर ये आपकी तरफ आते हैं तो आपको समझाना मुश्किल होगा कुछ लोगों के लिए, और कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है अगर ये third party के पास जाते हैं तो इतने सवालों का जवाब देना आपके partner के बस की बात नहीं है। third party इन्हें कठेरे में खड़ा करने वाली है और पूरी तरह से इनके लिए एक बेड तैयार कर रही है third party, इनकी रातों की नींद उड़ाने की तैयारी कर रही है third party, छुप छुप कर वार करने की तैयारी कर रही है third party, क्योंकि third party के दिल पर इन्होंने वार किया है और third party ये बर्दाश्त नहीं करेगी, क्योंकि हर इंसान एक जैसा नहीं होता है, जैसे आप हो वैसा ये थर्ड पर्सन नहीं हो सकता है, क्योंकि इसके जज्बात कुछ अलग है। इन्होंने कुछ और सोच रखा था third party ने आपके partner के साथ में लॉन्ग टाइम के बारे में, लेकिन आपके partner ने आपके प्यार की कदर नहीं करी, आपको चीट करके चले गए इस third party की तरफ। डियर, अब ये partner जो है इमोशनली तरीके से इनको प्यार नहीं मिलने वाला है, बहुत ज़्यादा इमोशंस इनके हाई होने वाले हैं, क्योंकि ये इधर से भी गए, third party से भी गए, आपसे भी गए। डियर, आपके partner जो है पूरी तरह से दोनों तरफ से हाथ धोने वाले हैं, आपसे भी छुटकारा मिल जाएगा इनको और third party से भी, लेकिन आप भी इन्हें नहीं छोड़ने वाली हैं और ना ही third party छोड़ने वाली है। क्यों? क्योंकि दोनों ही इनके लिए जजमेंट करना चाहती हैं, दोनों ही न्याय करना चाहती हैं और दोनों ही अपने हित में न्याय मांग रही हैं। आप भी एक तरफ खड़े हो और एक तरफ ये third party खड़ी है। डियर, दोनों ही लोग चाह रहे हैं कि बस यहाँ पर जजमेंट होना चाहिए। इस इंसान ने दो दो जिंदगियों को खराब करा है, दो दो लोगों को खराब करा है, उसके साथ साथ कई फैमिलियों को खराब करा है। ठीक है, अगर आपके partner की कोई फैमिली बन गई है, बच्चे हैं, तो उनकी ज़िंदगी भी इस partner ने खराब कर दी है। तो ये भी यहाँ पर दिख रहा है, ये रिश्ता यहाँ पर ऐसा लग रहा है डियर बहुत पुराना था आपके partner के साथ में, 20 साल पुराना रिश्ता था किसी के लिए, ऐसी एनर्जी आई है, नंबर्स मुझे यहाँ पर दिख रहा है। किसी के लिए यहाँ पर 3 साल पुराना रिश्ता ठुकराया गया है, 7 साल पुराना रिश्ता है। और डियर, किसी के लिए तो ऐसा लगा है कि आपने 2 महीने पहले ही अपने partner को इस third party के साथ देखा था और ये जो मैं बता रही हूँ वो चीज़ आपने फेस करी थी, पर डियर आप बोल नहीं पाए, आपकी आँखों में आँसू था, आपकी आँखें जो थी रो रही थी, बस एक सवाल जो था वो आपका उनके लिए चल रहा था मन में और अभी भी आपके दिल में यही चीज़ आ रही है, आपकी आँखों में आँसू आ रहे हैं। रोना नहीं है डियर, क्यों? क्योंकि स्ट्रांग बनना है, हालात तो कैसे भी आ जाते हैं। तो डियर यही दिख रहा है, आप आज भी इनसे बहुत प्यार करते हैं, पर डियर प्यार अपनी जगह पर इस इंसान ने आपके बच्चों का हक छीना है, आपका हक छीना है, आपका जो एक सम्मान था वो छीना है और दोनों तरफ दोनों लोगों को बर्बाद करने की कोशिश करी है। thirrd party के साथ में भी चीटिंग किया, आपके साथ में भी चीटिंग किया, फ्रॉड वाली एनर्जी है। तो इसका इसको कर्मा क्या मिलने वाला है, इसके हालात क्या होने वाले हैं, जब आप दोनों देख लेंगे ना तो डियर यहाँ पर thirrd party जो है इनकी लाइफ को टावर में बदल देगी। आप देख पा रहे हैं thirrd party इनकी लाइफ को टावर में बदल देगी और आप जो हैं आप इनसे लड़ने वाले हैं, आप इनसे फाइट करने वाले हैं, क्योंकि आप इनसे प्यार करते हैं तो आप इन नॉर्मली फाइट करेंगे, इनसे सवाल जवाब करेंगे, हर तरह से पूछेंगे, आप बोलेंगे, उनको याद दिलाएंगे कि मैं आपकी विश हूँ, आपने कभी मुझे मांगा था, आपने कभी मुझे प्रपोज किया था, आप दुआओं में मुझे मांगे थे और आज आपने ये कैसे हालात कर दिए, कैसे हम लोगों का बीच का जो बैलेंस है वो ख़राब हो गया। तो ये चीज़ें आप बहुत पूछने वाले हैं और यहाँ पर thirrd party इनके लाइफ को टावर में बदलने वाली है। एक ऐसा टावर जिससे ये गिरने वाले हैं, एक ऐसा टावर जहां से appke partner का बैलेंस डगमगाएगा। ये thirrd party appke partner को बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाली है डियर। इनका दिल जो है thirrd party का थोड़ा सा पत्थर का है डियर कहीं ना कहीं। और यहाँ पर दिख रहा है कि appke partner उस दोनों लोगों का, आपका और आपके thirrd party का, appke partner की जो thirrd party है उसका इतना बर्डन, इतना स्ट्रेस लेंगे कि ये क्या करे। ये देखिए यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स है, ये कप्स लेके जाए तो कहाँ जाए, आपकी तरफ जाए कि ये thirrd party की तरफ जाए? जहाँ जाएंगे वहाँ लात खानी पड़ेगी, इन्हें मुंह की खानी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी से इन्हें गुजरना पड़ेगा डियर। और बहुत दर्द, बहुत ही ज़्यादा दर्द appke partner को मिलने वाला है। और जब ये आप दोनों का सामना होगा ना तो ये इंसान ये सोचेगा, यार इनकी सोच भी बता दूं कि मैंने इतना छुपा के रखा इस thirrd party के रिश्ते को, मैंने कभी किसी के सामने नहीं लाया, आज कैसा मोड़ खराब निकला, आज मेरी किस्मत कैसी खराब निकली कि Amna samana हो गया और मैंने अपने हालात खराब कर लिए। अच्छी खासी गाड़ी चल रही थी, बताओ इनके मन में क्या सवाल क्या जवाब चला कि अच्छी खासी गाड़ी चल रही थी, कैसे किसी के सामने आ गया। कितनी गलत बात है, ये चीट कर रहे थे उसके बावजूद ये सोच रहे थे, ये सोच रहे थे कि मैं बहुत अच्छे से बैलेंस कर लूंगा, मैं दोनों लोगों को उल्लू बना लूंगा, उसे भी रखूंगा इसे भी रखूंगा, किसी को पता नहीं चलने दूंगा कि मेरी लाइफ में होता क्या है, मैं बस ऑफिस का बहाना बोल के कभी thirrd party के पास आ जाऊंगी, कभी आपके पास चली जाऊंगी। तो इस तरह का दिख रहा है, बहुत ज़्यादा माइंड गेम खेलने वाली एनर्जीज रही है appke partner की, बहुत ज़्यादा शातिर दिमाग लगाने वाली एनर्जीज रही है डियर। पर ये अपना कप अभी भी पकड़े हुए हैं। यहाँ देखिए nine of cups and page of cups, तो ये एनर्जी बता रही है कि ये चाह रहे हैं कि अपनी फैमिली बना ले किसी के साथ में डियर। तो पर इनके साथ में कौन फैमिली बनाएगा जब ये आपको भी चीट कर रहे हैं, यहाँ पर भी चीट कर रहे हैं। तो ये सोच रहे हैं कि मुझे मेरी फैमिली के पास जाना चाहिए, मुझे मेरी फैमिली वाले माफ़ कर देंगे, या फिर आपकी तरफ आने की बात सोच रहे हैं, क्योंकि हो सकता है कि इन्होंने आपके साथ में एक फैमिली क्रिएट करी थी, घर बनाया था डियर, तो वो दिख रहा है। और इनको रियलाइज हो रहा है कि अगर ये thirrd party के पास में जाते हैं तो thirrd party इनको एक एक रुपयों के लिए परेशान कर देगी, इनको बहुत दर्द भरा जख्म देगी या फिर इनकी लाइफ पूरी तरह से बर्बाद कर देगी या टावर लेके आ जाएगी। तो ये रियलाइज हो रहा है कि इन्होंने सही से बैलेंस नहीं कर पाए, इतना बर्डन इन्हें उठाना पड़ रहा है, ये चीज़ यहाँ पर बहुत ज़्यादा दिख रही है। ओके डियर, आई होप आपको रीडिंग टॉपिक पसंद आया होगा और कुछ रेजोनेट करा हो, कुछ समझ में आया हो, कुछ गाइडेंस मिला हो तो प्लीज़ लाइक कर दिया कीजिए। एक लाइक करने से कुछ नहीं जाता है डियर, ठीक है। और अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू दिल से। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, लेकिन मैं आपको यही एक एडवाइस दूंगी डियर कि हमेशा हैप्पी रहें, खुश रहें। देखिए अच्छा बुरा समय तो आता रहता है, लेकिन डिवाइन से बढ़कर हमारी ज़िंदगी में, यूनिवर्स से बढ़कर हमारी ज़िंदगी में कुछ भी नहीं है। आपके साथ में जजमेंट होगा, हंड्रेड परसेंट होगा जजमेंट। अगर इस इंसान ने आपको धोखा दिया है, चीट किया है, आपको छोड़ के गया था, तो डियर ये लौटेगा भी, क्योंकि इनको एक रास्ता कहीं नहीं मिल रहा है। इनको अपना कब जो है वो ऑफर तो करना ही है, है ना, क्योंकि इनका भी दिल टूटने वाला है, इनको भी इसी तरह की तकलीफ मिलने वाली है, जो दर्द जो तकलीफ ये आपको देके गए थे, ठीक है। तो हैप्पी रहे, खुश रहें।